ओम गंगणपति नमः, ओम सर्वपितृभ्यो नमः, ओम जगदम्बकाय दुर्गा दिव्यै नमः। तर्पण की सबसे छोटी विधि एक डेढ़ मिनट की, वो आपको बता रहा हूं। अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो इसको करिए। किसी भी सुबह स्नान करने के बाद में आपको एक ही वस्त्र नीचे पहनना है, तौलिया पहन लें, गमछा पहन लें, लुंगी लगा लें, धोती पहन लें, कुछ भी कर लें, एक ही वस्त्र नीचे हो, एक आपके पास गमछा हो जो आपने अपने कंधे पर रख लें, जमीन पे बैठ जाएं। आपके पास में जल होना चाहिए, गंगा जल होना चाहिए, काले तिल होना चाहिए, आपके पास में एक पात्र होना चाहिए जिसमें आप तर्पण करेंगे और एक लोटे में जल होना चाहिए जिसको आप, जिससे आप तर्पण करेंगे। और पवित्रीकरण के लिए एक पात्र में और आपके पास जल होना चाहिए। बस पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं और सबसे पहले पवित्रीकरण कर लें, तो दाहिने हाथ में जल लें, अपने चारों ओर छिड़क लें। इसके बाद भगवान से प्रार्थना करें कि हमें आप पवित्र करें और हमारे आसपास का वातावरण पवित्र करें। फिर इसके बाद थोड़ा सा दाहिने हाथ में जल लेकर के अपने आसन के ऊपर छिड़क लें और धरती माँ के ऊपर जो फर्श है उस पर ज़मीन पे आप छिड़क दें और उसको आप अपने माथे पे लगा लें। इसके बाद अपने हाथ धो लें और तीन बार बाएं हाथ से दाहिने हाथ में ओम बोलते हुए आचमन कर लें। इसके बाद मन में संकल्प कर लें कि हे प्रभु, हम अपने पितरों के लिए, देवों के लिए, मनुष्यों के लिए जो है तर्पण विधान करने जा रहे हैं, हमारी पूजा सफल हो, कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। बस इतना बोल देना है। अब आपको पूर्व दिशा की ओर मुख करना है और हमारे हाथ का जो अग्रभाग है इसको हम लोग देवतीर्थ बोलते हैं। तो बाएं हाथ से दाहिने हाथ में जल लीजिए और बोलिए देवः तृप्यन्ताम। ये संस्कृत में बोलना है, संस्कृत नहीं बोल सकते हैं तो बोलिए सभी देवता तृप्त हों, और ऐसा बोलते हुए जल लेकर के अर्घ पात्र में ये देव तीर्थ से आप इस प्रकार समर्पित कर दीजिए। दूसरा आपको क्या बोलना है, सप्तऋषियों के लिए। तो सप्तऋषियों के लिए क्या बोलना है, ओम सप्तऋषियः तृप्यन्ताम या ओम सभी सप्तऋषि तृप्त हों, ऐसा बोलते हुए देव तीर्थ से आप जल छोड़ दीजिए। इसके बाद आप घूम जाइएगा, उत्तर दिशा की ओर मुंह कर लीजिएगा और आपको दो बार दिव्य मनुष्य और सभी दिव्य मनुष्यों के लिए तर्पण करना है। ये उंगली के नीचे का जो भाग है हथेली का, इसको हम लोग मनुष्य तीर्थ बोलते हैं। इसको यहाँ से आपको जल अर्पित करना है। क्या बोलना है, ओम ऋषियो दिव्य मनुष्य तृप्यन्ताम, या हिंदी में बोलना चाहें तो बोलें ओम ऋषि दिव्य मनुष्य तृप्त हों। तो इसको दो बार करना है। दूसरी बार बोलना है ओम ऋषि हो दिव्य मनुष्य तृप्यन्ताम, ओम ऋषि हो दिव्य मनुष्य तृप्यन्ताम, ये दो बार बोल के छोड़ दीजिएगा। या ओम ऋषि दिव्य मनुष्य तृप्त हो, ओम ऋषि दिव्य मनुष्य तृप्त हो, ये दो बार आपको कर लेना है।
इसके बाद आप घूम जाइए दक्षिण दिशा की तरफ। थोड़े से काले तिल जो है वो अपने पितृ तीर्थ, पितृ तीर्थ कहाँ होता है? अंगूठे के नीचे, तर्जनी के नीचे का जो हिस्सा है उसको पितृ तीर्थ बोलते हैं। उसमें थोड़े से काले तिल रख लीजिएगा। अपने सभी पितरों को याद करिएगा और तीन बार आपको ये जल अर्पण करना है। क्या बोल के करना है? संस्कृत में बोलना है ओम पितरः तृप्यन्ताम, फिर बोले तेभ्या सुधा नमः और जल अर्पण कर रहे हैं। फिर बोले तेभ्या सुधा नमः और इस प्रकार जल अर्पण कर रहे हैं। तेभ्या सुधा नमः, तो तेभ्या सुधा नमः, तेभ्या सुधा नमः, तेभ्या सुधा नमः, ये तीन बार आपको पितृ से जल अर्पण करना है। अगर आप ओम पितरः तृप्यन्ताम नहीं बोल सकते तो बोल दें ओम सभी मेरे सभी पितृ तृप्त हों, तेभ्या सुधा नमः, तेभ्या सुधा नमः, तेभ्या सुधा नमः। और इसके बाद पूर्व मुख हो जाएं, सूर्य भगवान को प्रणाम कर लें, तीन बार उनको ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः कहते हुए जल अर्पित कर दें और भगवान से प्रार्थना करें कि गलती हो गई हो तो क्षमा करें। बस एक दो मिनट में आपका पूरा तर्पण संपन्न हो जाएगा। यदि आपके पास बिल्कुल समय नहीं है, कुछ नहीं कर सकते हैं, तो सिर्फ आपका दो मिनट लगेगा, जल लगेगा, काले तिल लगेंगे और आपके जो लगेगा वो है भाव, आपकी श्रद्धा अपने पितरों के प्रति। आपका जीवन शुभ हो।